मध्य प्रदेश में बनेगा दिल्ली की तरह एयर कार्गो हब, मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने एयर कार्गो उद्योग को प्रदेश के विकास में सहभागी बनने का दिया निमंत्रण। मुख्यमंत्री doctor Yadav air cargo forum India के वार्षिक कॉन्क्लेव 2024 में हुए शामिल। हमारा लक्ष्य है कि सीएम राइज स्कूल सर्व सुविधायुक्त, गुणवत्तापूर्ण एवं विश्व स्तरीय शिक्षा के स्रोत बने, स्कूल शिक्षा मंत्री श्री सिंह। सिद्ध क्षेत्र रानगीर में हो रहा था बाल विवाह, रोकने पहुंची टीम को परिजनों ने दिखाया नेताओं का रौब। सागर जिले के रहली थाना अंतर्गत सिद्ध क्षेत्र रानगिरी में बाल विवाह रुकवाया गया है। लड़की की उम्र 18 साल से कम पाई गई थी। दोनों पक्षों को समझाइश दी गई है। थार भोजशाला एएसआई को हाईकोर्ट ने दिया रिपोर्ट पेश करने के लिए 11 दिन तक का समय। हाईकोर्ट में भोजशाला में स्वामित्व को लेकर याचिका लगी है। हिंदू पक्ष इसे सरस्वती मंदिर बता रहे हैं, जबकि मुस्लिम पक्ष इसे मस्जिद बता रहे हैं। बाबा का ग्वालियर कनेक्शन, अपने नाम पर बसा रखी है पूरी कॉलोनी। आश्रम में उमड़ती है हजारों की भीड़। ग्वालियर शहर में 20 किलोमीटर दूरी पर हरि विहार कॉलोनी मौजूद है आश्रम। ब्रेन की मुख्य धमनी के फूलने से खतरे में आ गया था मरीज, एंडोवैस्कुलर तकनीक से इलाज कर बचाई जान। पूर्व डीजी शर्मा की पेंशन से पचास हजार कटौती के निर्देश, पत्नी को गुजारा भत्ता के रूप में मिलेगी राशि। यूनिफॉर्म में रेड, ग्रीन और येलो रंग के जूते अनिवार्य करने पर कार्रवाई, दो स्कूलों पर लगा जुर्माना। आश्रम के बच्चों को हुआ था हैजा, पहले भी एक मौत छुपाई गई। एटीएस ने नाबालिग समेत दो को गिरफ्तार किया, सिमी के संपर्क में होने की आशंका। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए news digest metromirror dot com.